Indian Navy Agniveer की जो रिक्रूटमेंट है उसकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो गया है। मैं आज की वीडियो में आपको step by step full process दिखाने वाला हूं कि आप अपनी Indian Navy की जो अग्निपथ स्कीम है उसके रजिस्ट्रेशन कैसे करोगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा www.joinindiannavy.gov.in। ये सर्च करने के बाद आप Indian Navy की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद आपको यहाँ पे साइड पे एक ऑप्शन आ रहा है कैंडिडेट लॉगिन और रजिस्टर, तो आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना होगा। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपके सामने रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर करना होगा आधार वर्चुअल आईडी के साथ या विदाउट आधार। तो आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ कि आपको यहाँ से क्लिक करना होगा रजिस्टर विदाउट आधार। अगर आप register with Aadhaar virtual ID से करोगे तो आपके आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर लिंक होगा, तो आप तभी रजिस्टर कर सकते हो विद आधार वर्चुअल आईडी के साथ। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा रजिस्टर विद आधार। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी होगी अपनी फोटो आईडी। तो आपको यहाँ पे टेंथ और ट्वेल्थ पासिंग सर्टिफिकेट सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको जो टेंथ या twelfth passing certificate number fill करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना होगा। उसके बाद आपको कैप्चा फिल करने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। सेव पे क्लिक करने के बाद सेव पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स फिल करनी होगी। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नेम फिल करना होगा, उसके बाद आपको मिडिल नेम फिल करना होगा, उसके बाद लास्ट नेम, उसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना होगा, उसके बाद यहाँ पे फादर या मदर नेम फिल करना होगा, उसके बाद यहाँ पे आपको गार्डियन नेम फिल करना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे पैन कार्ड नंबर फिल करना होगा और यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है। नेशनलिटी सेलेक्ट करने के बाद आपको अपनी डोमिसाइल सेलेक्ट करनी हो, होगी, आपकी स्टेट या यूटी से बिलोंग करते हो। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना होगा। मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन मार्क अपना यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन मार्क वन और आइडेंटिफिकेशन मार्क टू सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी एजुकेशनल डिटेल्स सेलेक्ट करनी होगी। आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, टेंथ, ट्वेल्थ या ट्वेल्थ साइंस या आप बीएससी है, बीकॉम जो भी है आपका। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी एडिशनल डिटेल्स फिल करनी होगी। अगर है आपके पास ये एडिशनल डिटेल्स तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा अपना कैप्चा। कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ पे टिक करना होगा I agree to subscribe alerts for entry openings और यहाँ पे I agree to terms conditions पे टिक करना होगा। अपनी एजुकेशनल डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी अकाउंट्स डिटेल्स फिल करनी होगी। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालनी होगी और यहाँ पे आपको एक पासवर्ड आपको डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड डालना होगा। कंफर्म पासवर्ड डालने के बाद आपको कैप्चा फिल करना होगा। कैप्चा डालने के बाद आपको I agree to subscribe to alerts for entry openings पे क्लिक करना होगा और I agree to terms and condition पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना होगा। सेव पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा account successfully created, instructions have been sent to your email ID. तो आपके अकाउंट पे जो इंस्ट्रक्शंस है वो सेंड कर दिए जाएंगे और उसके बाद अगर आप 24 घंटे तक अपने अकाउंट्स को वेरीफाई नहीं करते हो तो आपका अकाउंट जो है वो डिलीट कर दिया जाएगा। उसके बाद आपको ओपन करनी होगी अपनी email ID. Email ID open करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ गया है Indian Navy का। तो उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा क्लिक here to confirm पे। क्लिक here to confirm पे क्लिक करने के बाद मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद आपको शो होगा अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएटेड। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना करस्पॉन्डेंस स्टेट सेलेक्ट करना होगा। आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा अपना करंट स्टेट जो भी होगा आपको सेलेक्ट करना। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना होगा। कैप्चा फिल करने के बाद कैप्चा फिल करने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। सेव पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे शो हो रहा है ऑलरेडी have an account. तो आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड जो आपने सेट किया था रजिस्ट्रेशन के टाइम वो फिल करना होगा और आपको यहाँ पे फिल करना होगा कैप्चा। कैप्चा फिल करने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना होगा। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डिप्लोमा मार्कशीट अपलोड करनी होगी। डिप्लोमा मार्कशीट अपलोड करने के बाद आपको अपनी जो ट्वेल्थ साइंस क्वालिफिकेशन है, जो ट्वेल्थ आपने क्वालिफिकेशन जो भी सिलेक्ट की थी पीछे, उसके बाद अगर आपका जो परसेंटेज है वो मार्क्स में है तो आपको यहाँ पे मार्क्स सेलेक्ट करना होगा। अगर सीजीपीए में है तो आपको यहाँ पे सीजीपीए अपना सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अगर आपका जो मार्क्स सिस्टम है तो उसके बाद आपको यहाँ पे इंग्लिश के जो टोटल मार्क्स है वो यहाँ पे एंटर करने होंगे। टोटल मार्क्स एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे अपने ऑब्टेन मार्क्स एंटर करने होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे हिंदी सब्जेक्ट अगर है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, टोटल मार्क्स और ऑब्टेन्ड मार्क्स अपने जो भी सब्जेक्ट आपके हैं उनके एंटर कर देने हैं। एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो सिलेक्ट कर देना है। अगर इनमें से है कोई तो आपको सिलेक्ट कर देना है, अगर नहीं है तो इसको आपको ब्लैंक रख देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मार्कशीट का रोल नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे आपको किस स्टेट ने एग्जाम आपका कंडक्ट किया है, जिस स्टेट ने भी कंडक्ट किया होगा तो आपको अपनी स्टेट सेलेक्ट कर देनी है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना बोर्ड सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका बोर्ड होगा। बोर्ड सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे टेंथ क्वालिफिकेशन डिटेल्स एंटर करनी होगी। अगर आपका जो रिजल्ट है वो मार्क्स में आया है तो आपको अपने मार्क्स यहाँ पे एंटर करने होंगे। अगर सीजीपीए में आया है तो आपको अपने सीजीपीए मार्क्स एंटर करने होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने टोटल मार्क्स एंटर करने होंगे। टोटल मार्क्स एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे अपने जो ऑब्टेन मार्क्स है वो एंटर करने होंगे। ऑब्टेन मार्क्स एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे परसेंटेज एंटर करनी होगी। परसेंटेज एंटर करने के बाद आपको अपना जो मार्कशीट का सीरियल नंबर या रोल नंबर है वो एंटर करना होगा। वो एंटर करने के बाद आपको फिर सिलेक्ट करना होगा आपको किस स्टेट ने आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट किया है। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको अपना बोर्ड सिलेक्ट करना होगा, जो भी आपका जिस बोर्ड से भी आपने टेंथ किया होगा। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी मार्कशीट सिलेक्ट करनी होगी। मार्कशीट सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे पासिंग सर्टिफिकेट आपका जो होगा वो सिलेक्ट करना होगा। पासिंग सर्टिफिकेट सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना होगा। कैप्चा डालने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना होगा। सेव पे क्लिक करने के बाद सेव पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा your education profile has been updated successfully. उसके बाद आपको यहाँ पे अपना परमानेंट एड्रेस फिल करना होगा। यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना होगा। एड्रेस फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी स्टेट सेलेक्ट करनी होगी। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो अल्टरनेट ईमेल आईडी है वो फिल करना होगा। अल्टरनेट ईमेल आईडी फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अगर आपका जो कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम होगा एज अ परमानेंट एड्रेस के साथ तो आपको यहाँ पे same as a permanent address पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ अपलोड करना होगा। आपका जो पासपोर्ट फोटो साइज होगा उसका जो साइज है वो हंड्रेड के बी तक अलाउड होगा। आपको साइज जो है पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ का वो जेपीईजी जेपीजी फॉर्मेट में रहने वाला। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सिग्नेचर अपलोड करनी है। सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको अपनी डोमिसाइल अपलोड करनी है। अगर डोमिसाइल आपके पास अवेलेबल होगी तो आप यहाँ से अपलोड कर देंगे, अगर नहीं भी होगी तो ये ऑप्शनल है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा फिल करना होगा। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना।
उसके बाद आपको दिखाएगा your communication profile has been updated successful. यहाँ पे करंट अपॉर्चुनिटीज पे क्लिक करना होगा। करंट अपॉर्चुनिटीज पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अग्निवीर का जो ऑप्शन है वो अप्लाई का आ जाएगा। इसमें जो अग्निवीर का एप्लीकेशन विंडो जो है वो 15 जुलाई को ओपन होगा। जो लास्ट डेट रहने वाली है वो 30 जुलाई 2022 को होगी। और जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन है अग्निवीर Indian Navy का वो 9 जुलाई 2022 को आएगा। और ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।